तो दोस्तों, जब भी हमारे पास ACL grade one, ACL strain, ACL oedema इस तरह के पेशेंट्स आते हैं तो हम उन लोगों को बिना सर्जरी के सिर्फ और सिर्फ प्लेटलेट्स की मदद से ठीक कर देते हैं। ACL injury मेडिसिन से ठीक हो जाती है। दोस्तों, आप इस वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको मालूम पड़े कि क्या ACL injury मेडिसिन से ठीक हो सकती है, और अगर हो सकती है तो वो कौन सी मेडिसिन है जिससे ठीक हो सकती है। अगर आपको ACL injury हुई है, आपके एमआरआई में लिखा हुआ है कि आपको ACL grade one, grade two, grade three, complete, near complete या किसी भी तरह की ACL का टीयर है और आपके मन में ये सवाल आ रहा है कि क्या मेरी इंजरी मेडिसिन से ठीक हो सकती है, तो दोस्तों बिल्कुल हो सकती है। अगर आपके एमआरआई में ग्रेड वन ACL tear लिखा हुआ आया है तो दोस्तों ये चीज़ मेडिसिन से ठीक हो सकती है, पर मेडिसिन आपके शरीर के अंदर ही है। उस मेडिसिन का नाम है प्लेटलेट्स। तो दोस्तों, जब भी हमारे पास ACL grade one, ACL strain, ACL oedema इस तरह के पेशेंट्स आते हैं तो हम उन लोगों को बिना सर्जरी के सिर्फ और सिर्फ प्लेटलेट्स की मदद से ठीक कर देते हैं। हम ऑर्थोबायोलॉजिक्स के इंजेक्शन उनके घुटनों में लगाते हैं। ये इंजेक्शन आप ही के ब्लड से बनते हैं, प्लेटलेट्स से। आपके ब्लड में से 20 एम एल ब्लड लिया जाता है, उसको दो वाइल्स के अंदर डाला जाता है, उसको सेंट्रीफ्यूज करके प्लेटलेट्स और ग्रोथ फैक्टर अलग निकाल लिए जाते हैं। इन इंजेक्शंस को जब मैं आपके ACL में लगाता हूँ तो ये आपके ACL tear को बिल्कुल ठीक कर देते हैं पूरी तरह से। पर अगर आपके एमआरआई में लिखा हुआ है grade two ACL injury, grade three ACL injury, complete ACL tear, near complete ACL tear, इसके अंदर ऑर्थोबायोलॉजी का रोल बहुत कम हो जाता है दोस्तों। इसमें हम fibre tape internal brace surgery की मदद से आपको तीन महीने के अंदर वापस बैक टू गेम, मतलब तीन महीने के बाद आप सारे के सारे गेम में वापस जा सकते हैं, रनिंग कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। ये स्क्रू टेक्निक से बहुत ज़्यादा एडवांस टेक्निक है। अगर आप इस टेक्निक के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमारे बाकी वीडियोस देख सकते हैं, उसका लिंक हमने दिया है यूट्यूब के नीचे। अगर आपके एमआरआई में इस तरह की कोई भी इंजरी आई है तो आप हमें अपनी एमआरआई व्हाट्सएप कीजिए, व्हाट्सएप नंबर नीचे दिया हुआ है, और हम उसका फ्री में ओपिनियन देंगे कि आखिर क्या मेथड है इसको पूरी तरह से ठीक। हम रखें आपका ख्याल।